अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा आज मैं बनाने वाली हूँ हांडी पनीर भुना मसाला जो की खाने बहुत तेस्टी बनता है और इस तरह के समें मिट्टी का मट्का लेना है इसमें बहुत ही टेस्टी बनती है सब बुत मसाले लेने जिसमें हैं 1.5 ती स्पुन जीरा चार से पांच काली मिर्च एक दालचिनी का टुकड़ा और बड़ी लाइची तीन से चार हरी मिर्च लिये मैंने और साथ में मैंने लिये है दो बड़े प्याज बारी कटेवे एक चमच लिया मैंने अद्रक लसन का पे कैसे आप बनाएंगे बहुत टेस्टी बनता है और यह देखिए मैंने एक लहसन बड़ा सा डाल रखा है इससे सबजी बहुत ही टेस्टी बनती है साथ में लिया मैंने हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून धनिया पाउडर हाफ टी स्पून मैंने लिया है ल तो पान्च मिनट हमें इसे लगेगा भूनने में दीमी आज पर हमें इसे भूनना है और मिट्टी के बरतर में अगर आप खाना बनाते है न बहुत ही स्वादिष्ट खाना बनके तयार होता है और यह देखिए इसे अब यह धकन भी मुझे साथ में मिला था मटके के और इसी इस ब् 현 बहुत पर को कम ज्यादा जैसे भी लगती हो और इसे हमें अच्छे से उबालना है और यह देखिए सब्सक्राइब करें wurde इस तरीके से दिख रहा है सब्सक्राइब लजग गुदी सब्सक्राइब गलते हैं और इसे भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे हमें इस तरीके से ढकन को उल्टा रखना है सबजी को हमें देना है दम दम देखें अगर आप पकाते हैं तो बहुत ही स्वादिष्ट सबजी बनती है और ये देखिए आटे की लोई से हमें इस तरीके से चारोर से हमें इसे अच्छे से कवर करना है और दस मिनट के लिए हमें इसे मीडियम फ्लेम पे हमें पकाना है और देखिए दस मिनट हमारे हो चुके हैं तो चलिए हम चेक करते हैं इसे और खुश्बू इतनी अच्छी आ रही है फ्रेंड्स इसको हटाने के बाद मैं आपको बिल्कुल भी बता नहीं सकती इतनी लाजवाब सब्जी बनके मूँ में पानी आ रहा है और अभी थोड़ सी ग्रेवी बाकी है तो मैं थोड़ा से से और पकाऊंगी पांच मिनट और देखिए सब्जी बन गई हमारी धनिये से मैं इसे गानिश करूंगे अच्छे से धनिये से फ्लेवर सब्जी का बहुत अच्छा आता है और ये देखिए देसी स्टाइल हमारा मटकाप भुना पनीर मसाला बनके तयार हो चुका है लुक अट दिस फ्रेंड्स इसे आप रो युग ने रिस पर साथ तब तक खुश रहें मस रहें और सबसे इंपोर्टन खाते रहें तिल देन टेक केर बाबाई